हेलो दूस्तों प्यासे इंस्टिट्यूट ऑफ एडूकेशन में आपका स्वागत है आज हम केमिस्टी का जो चैप्टर फोर है रासाइनिक बलगती की केमिकल काइनिटेक्स जिसे हम बोलते हैं उसे हम देखेंगे चैप्टर फूर रासाइनिक बलगती रासाइनिक बलगती की क्या है बहुत तक रासाइन केमिकल केमिस्ट्र जो फिजिकल केमिस्ट्री है इसकी वह साका जिसके अंतरगर रासाइनिक अभिक्रियाओं की दर और अभिक्रियाओं की क्रियाओं की अध्यन किया जाता है अभिक्रियाओं की दर औ उनके क्रिया थीकात्यomina किया जा जाता है है उसे हम बहुत itई क्रशाएइन केvert की कहते हैं अब संब कि में बंखिड़ा है किशान होतीन प्रकार में बलसाएं कीक्रिया जो पहली है तधर्ण एक रभी र्या थो आपक्रिया किया हो भी अभी क्रियां जो नत्य नत्य देल्दweevillage संपन्न होती हैं ल temल रवह करीया बहुत कम SM eating संपन्न होने में उनैंने हम ती मरें आफिक्रिया कहते हैं जैसे एक्जाम्पल हम देखते हैं तो एक्जाम्पल है एजी एनो 3 प्लस एंचल एक एकवाल टू एनए एनओ फ्री प्लस एज़ी जो है इसका इसलिव है एनली सोडियम है एन गारी के साथ क्रिया करेगा तो आप द्ला लेगा और इसकी गलॉरिन के साथ क्रिया होगी तो एजील बना लिए एस एह प्लैस असे सोफोर क्या होगा दिए दो आखिक्रियां क्या है मन्दग मैं अभिक्रिया मंद बधिक्रिया जो मंदगां लगना जंग लगना जो लोह कच्छार होता है वह गलता समधिय समयधित आप इसका सूत्र है हिसे अभिक्रिया जो ना थो बहुत ना ही कम समय लेतі हैं मतलब की सामानिया लेती हैं बेखिक्रीया क्या होती है मां सामान भीक्रीया कहलाती है जैसे सी ऐस्टू हफाइब प्लस S2O Eqol To H plus की उपस्तिधी में सीस्ट तो है क्या होता है इसमा एथल एसिटेट की जाब जल्च कर वाई जाती है तो सिटे कम लिभा नता है और एथ राइस में तो तो जाता है तो यह अभिक्रिया भी अभिक्रिया है आँगे देखते हैं अभिक्रिया की दर अभिक्रिया की दर या बेग कहते हैं कि अभिकारकों या उत्पात की संद्रता में जो परिवातन होता है उसे हम अभिक्रिया की दर या वेग कहते हैं इसका जो मात्रक होता है मौल लिटाइन वर्ष का मात्रक होता है मोल मधी मात्रक होता है तो क्या होगा बराबर अभी क्रिगा यह उत्पात की संद्राव संध्र नकोड Linux करेंगे उस although इस वह संध्रन के लिए डी एक्स हो जाएगा आंगे हम नोट देख लेते हैं तो इसमें अभीकारक के सापेक्च अभिक्रिया की दर हमेशा रनात्मक होती है क्योंकि समय के साथ क्रिया कारक की संद्रता घटती है क्या होता है कि अभीक्रिया की दर क्या होगी रनात्मक होगी क्योंकि क्रिया का समाए defe dripping समय की तर माइनश हो कि तब माइनस डीए अपन डीटी हो जाएगा और उत्पाद के साफ एक छवी करिया की द्याधना दमक होती है क्योंकि समय के साथ उत्पाद की सांद्रता में पैद्धी होती है यदि इसे हम ऐसा भी समझ सकते हैं यदि ए प्लस बी एक्वल टू सी प्लस डी ए भी दो क्या हैं अभीकाराख हैं और उत्पाद हैं तो जो अभीकाराख हैं इनके द्वारां उत्पाद बन रहा है तो समय जैसे जैसे बढ़ेगा तो जो अभीकाराख हैं इनकी सांद्रता में कमी आएगी क्योंकि ये बनके आंगे देखते हैं अभि ऑिक्रिया लग यह ताय चानी कि विटक निया에 कि अभिक्रिया की उस् Champion के लिए ग्याद की जाती है तो इसे तर कहलाती है से डी एक्स डेल एक्स अपॉन डेल टी क्या होता था कि अलब समय के लिए डी एक्स अपॉन डी टी लेते थे आवे बड़े समयां तराल के लिए क्या हो जाएगा की डी डी डेल एक्स अपॉन डेल टी हो जाएगा इस से प्रदाय सते से करेंगे अभी क्रिया कि कि औस अदर बरावर क्या हो जाएगा प्लस माइनस डेल एक्स अपॉन डेल्टी हो जाएगा आंगे देखते हैं और इसमें डेल एक्स क्या है अभिकारा कि या उत्पात की संदता में परिवायतन है क्या डेल एक्स ताच्छाने के दर में जब किसी अभिक्रिया की दर सुख्ष में समयांतराल के लिए डे एक्स अपॉन डेल्टी से प्रदासत करेंगे पहले भी हमने बताया है तर दर एक्वल टू हो जाएगा प्लस माइनस डेल्टी हो जाएगा जहां डेल्टी अभिकार को या मुद्पात की मैं सुख्ष में परिवायतन है डेल्टी अब आंगे हम एक क्वेश्चन देख लेते हैं जो आंग के क्वेश्चन है उसे हम पहले देख लेते हैं एक रासाइनक अभिक्रिया जो है टू एक कोईल टू फोर वी प्लस सी गैसी प्रवस्ता में बंद पात्र में होती है एक क्या है अभिकारक और उत्पाद बंद पात्र में होती है बी के सांद्रन को दस सेकंड में पांच यानिकि 5 इंटू 10 तो दिपावर 3 मोल ली टाइन वरस बड़ा दिया गया तब बी के प्राप्थ होनी की दर और एक लप्थ होनी की दर को याद कीजिए इसमें दिया ग ठीजिए सांद्रन को दो भी के संद्रता क्या दी गई है 5 कि इंटू 10 to the power 3 मोल ली टाइन वरस एक भी के फी संद्रता दी गई है और इसका समय भी दिया गया है कितना टेन सेकंड एक समय दिया गया है अब तो हम इससे बी के बनने की दर ग्यात का सकते हैं तो बीके बनने क कि दर इसमें क्या हो जाएगी सब्सक्राइब बनने की दर क्या हो जाएगी जो संद्रता है इसकी बीके बनने की दर क्या हो जाएगी 25 इंट्टू 10 तो दिपावर 3 एस अंदरता बटे में क्या हो रहता है समयांत्राल कतना है 10 एह हो जाएगी विके बनने की डर मैं अभी क्रीय क्या हो रही है 2 वे क्वल 2 वी प्लस सी तब अभी क्रीया की दर क्या होगी 2 है तो क्या होता है कि अब इसमें एक या है 2a अभिकारक है और 4b प्लस c क्या है उत्पाद है तो अभिकारक हमें इसक्त क्या रहेगा माइनस में क्योंकि यह कम होता है तो माइनस 1 upon 2 d upon dt हो जाएगा और 4B ये दोनों उत्पाद हैं 4B और C तो ए प्लस में रहेंगे 1 upon 4 DB upon DT हो जाएगा और उसमें DC upon DT हो जाएगा A अभी क्रियाएं की दर हो जाएगी अब A के लुप्त होने की दर हमें गयात काया नहीं है तो A के लुप्त होने की दर क्या है minus 1 upon 2 2DA upon DT या इसी के बराबर क्या होगा equal to में क्या होगा 1 by 4 DB upon DT क्योंकि A क्या हो रहा है A उत्पाद बन रहा है और A है अभी कारक अब A टू उपर चले जाएगे तो 2 upon 4 हो जाएगा यानि 1 by 4 हो जाएगा चुकि DB upon DT हमें दिया गया है B की सांदरता हमने अभी नकाली B की सांदरता जो है हमने अभी नकाली है तो B की सांदरता नकाली कितनी 5 into 10 to the power minus 4 A हमने B की सांदरता देखी है क्योंकि केसे 5 into 1 upon 4 हम बताते हैं फहीं से क्या है कि क्या आई थी पाइब इन टू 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 दिवावर कितनी आए थी फाइब ड्यू टो दिवावर थिरी है ती माइनस ठी अपन में 10 हो गया अब टैन उपा जाएगा मायनस तरी पहले से और मायनस वां नियक को जोड़ जाएगा मैंस फोर हो जाएगा इंग्ति की सांधर था आगए कि यही deliver उत्तोने की दर क्या हो गई यह हो गई आंगे देखते हैं अंगला कॉस्चन क्या है टूए उत्पाद अभी क्रिया में एक ही संदता टैंड मिनेट में यानिकि दस मिनेट में 0.5 मुली टाइंबस से घटका 0.4 मुली टाइंबस रह जाती है इस समय अंत्राल के लिए अभी क् की दर को हम कैसे निकालेंगे अभी क्रिया की दर का जो हम निकालेंगे अंत्यम संद्रता माइनस क्या होगा प्रारंभिक संद्रता जो अंत्यम संद्रता है वो और जो प्रारंभिक संद्रता है वो उसको घटा देंगे अंत्यम संद्रता में से प्रारंभिक संद्रता को 0.4 मॉल लीटा इनवाइस और प्राड़ाम भखसान देता है 0.5 मॉल लीटा इनवाइस इसमें समाए 10 मिनट दिया गया है तो इसमें हम मान रख देंगे 1Y2 1Y2 किसली है क्योंकि 2 अत्पाद में तो a2 a है तो a क्या हो जाएगी 1Y2 इसकी अभी किलिए आखिबो तो 1Y2 0.4 माइनस 0.5 अपन 10 हो जाएगा इसे स्वाल करेंगे तो मान वाइ् टू जिरो पॉइंट वान हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइं तो माइनस में आएगा अप मोन में टैन हो जाएगा है आंगे इसमें क्या हो जाएगा कि की जिरो पॉइंट जिरो जिरो फाइब मोली टाइन वस के आ जाएगा इसका अब आंगे देखते हैं अभिक्रिया की दर को प्रभावत कायने वाले कारक कि कौन-कौन से कारक है जो अभिक्रिया की दर को प्रभावत करते हैं पहला कारक है अभिक्रिया की संद्रता संद्रता क सन्देता बढ़ने से अभिकोरिया की दर में बढ़ती है क्योंकि अभिक्रिया की अभिकृया करेंगे यानि की अभिक्रिया करेंगे तो इससे अभिकरिया की दर में ब्रध्धी ओती है और द्रब्यानुपात कि रिया के नियम आनुसार अभिकरिया की दर अभिकारकों के सक्ष क्रिया सांदृता की गुणानफल के समानुपाती होती है बढ़ती है तो अभिक्रिया की दर बढ़ती है रशाया वर चल्सियस बढ़ा दिया जाता है तो अभिक्रिया जल है तो जो गरम जल होता है गर्म जाल होता है जो अ स्ट त्राइट ध्र quien्ण बढ़ेगे तो हम tentang पहले ही देखा कि जबढ़ेगी तो अ पढ़ाने पर भी अभी क्रिया की दर बढती है और एक और ढकी है कि किसी राशने निकाट बढ़ा दिया जाता है तो अभी क्रिया की दा दोगनी बढ़ जा याथ है यह अभिकारकों प्रेश्ट प्रेश्टिय छेतर फेल यदि दो अभिकारक है यह जतना अधेखोगा दोनों में अभिक्रिया उतनी जल्ली बड़ेगी तो इसके आंगे अब हम अंगली वीडियो में देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसी वीडियो